नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है आज 12 मई 2020 और यहां पर कल 13 मई 2020 के लिए निफ्टी के IT stocks के एनालिसिस करेंगे। देखेंगे कौन सा IT stock दोस्तों किस लेवल पे खड़ा है, कहां सपोर्ट ले रहा है, कहां रेजिस्टेंस ले रहा है और आगे हमारा क्या लेवल बन सकता है। दोस्तों वीडियो और एनालिसिस पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल का आइकन प्रेस कर लें जिससे मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगी सबसे पहले। तो शुरू करते हैं एनालिसिस। बिरला सॉफ्ट 78 के ऊपर निकलेगा तभी हमारा 84 का टारगेट आएगा, अदरवाइज अभी हम वेट करेंगे बिरला सॉफ्ट में। एचसीएल टेक्नोलॉजी 535 के ऊपर का लेवल है, 535 के ऊपर क्लोज अगर कर देता है तो फिर ये टारगेट 560 तक का देने की क्षमता रखता है। आप यहाँ पे क्लियर देख रहे हैं कि इसको ब्रेक करता है लेकिन क्लोज नहीं कर पाता है, 535 के लेवल को क्लोज नहीं कर पाता है। इस लेवल को जिस दिन ये क्लोज कर देगा बहुत अच्छा मूवमेंट के लिए तैयार हो जाएगा। बिल्कुल 200 डीएमए के पास ही अपने आप को रोक के रखा हुआ है। और कल बहुत बड़ी मूवमेंट अगर आपको आता हुआ मिले तो दिखे तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि कुछ आर्थिक पैकेज की घोषणा हुई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के तरफ से, तो उम्मीद है मार्केट में कल काफ़ी बड़ी हलचल देखने को आपको मिल सकती है। अगला स्टॉक है हेक्सावेयर। तो मैंने कल कहा था दोस्तों कि हेक्सावेयर ने एक ब्रेकआउट दिया हुआ, इसको ये सस्टेन करेगा तो अच्छी बात है, ऊपर की तरफ और जाएगा। ये बिल्कुल अब सस्टेन करने के मूड में आ गया है और कल तो और भी बड़ी मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है हेक्सावेयर में। देखिए जब से इसने ब्रेकआउट दिया, कल ही मैंने बोला था कि अगर ये ऊपर की साइड में 260 को अगर ब्रेक करेगा तो दो सौ पैंसठ तिरसठ तक जाने की कोशिश करेगा। बिल्कुल इसने हाई लगाया हुआ है, जो आज का अगर हाई देखें दो सौ इकसठ पचास के आसपास का है, तो कल अगर उम्मीद है दो सौ बासठ तिरसठ अगर ब्रेक करे तो ऊपर 270 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं हेक्सावेयर में। इन्फीबीम जबरदस्त आज कल जो हुआ था उसको आज इसने कंटिन्यू किया। इन्फीबीम में मैंने 52, 50 के ऊपर 52 के ऊपर बोला था, 54 के टारगेट, इसने हाई बिल्कुल 53.9 के आसपास का ही दिया हुआ है। तो अभी एक मोमेंट और भी मिल सकता है जो कि 55 के आसपास का एक रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा इन्फीबीम, यानी कि आप ज़रा चेक कर सकते हैं इसको। और इसके लेवल अगर ये कटते हैं 55 तो फिर ऊपर के लेवल 59 तक भी जा सकता है। अगला स्टॉक है इन्फोसिस का दोस्तों। अगला स्टॉक है दोस्तों इन्फोसिस का। तो इन्फोसिस ऊपर की तरफ में अगर 715 720 को अगर ब्रेक करता है तो एक बार 750 की तरफ जाने की कोशिश करेगा। नीचे अगर ये 670 ब्रेक करता है तो एक बार 650 के लेवल को टेस्ट कर सकता है इन्फोसिस। जस्ट डायल देखिए ब्रेकआउट हो सकता है कल आपको देखने को मिले, अगर ये तीन सौ अंठावन उनसठ साठ ये सब लेवल अगर ब्रेक करता है तो तेज़ी से आपको 375 तक के लेवल आते हुए दिखा सकता है जस्ट डायल। नीचे की साइड में अगर जस्ट डायल 330 को ब्रेक करता है तो कट जाएगा और फिर नीचे की तरफ में आ जाएगा 300 के लेवल आपको दिखा सकता है। अगला स्टॉक है दोस्तों माइंड ट्री का। तो चलिए माइंड ट्री को भी देख लेते हैं। रेंज में तो कल मुझे लगता है ये रेंज कल ब्रेक होने वाला है। अगर ये इस आर्थिक पैकेज जो आया हुआ है प्रधानमंत्री की तरफ से, अगर ये कल सक्सेसफुल रहता है तो ये कल ऊपर के लेवल 920 के लेवल को काटने की क्षमता रखता है और क्योंकि सेंटीमेंट बदल जाएगा तो फिर ये गेम भी बदल जाएगा। 920 के ऊपर अगर ये निकलता है तो आपको ये 960 तक के टारगेट दिखा सकता है। अगर नीचे की साइड अगला स्टॉक है, नीचे की साइड में अगर ये ब्रेक करेगा 860 को तो फिर ये 800 के भी लेवल दिखा सकता है। अगला स्टॉक है दोस्तों एनआईटी टेक्नोलॉजी। देखिए ब्रेकआउट कल इसमें पॉसिबिलिटी है, ब्रेकआउट 1470 के ऊपर अगर निकलेगा तो एक बार ये 1550 की तरफ जाने की कोशिश करेगा एनआईटी टेक, तो नजर रख सकते हैं आप एनआईटी टेक पे। और अकल फाइनेंस ऊपर की तरफ में 2570 को ब्रेक करेगा, 2670 तक के टारगेट। नीचे की साइड में 2450 को ब्रेक करेगा तो 2350 के टारगेट। टीसीएस ब्रेकआउट देने की पूरी की पूरी कोशिश करता हुआ नजर आ रहा है। ऊपर की तरफ में अगर 1960 को ब्रेक करता है तो एक अच्छा लेवल आपको ये 2010 तक के भी दिखा सकता है अपसाइड में टीसीएस, नजर बना कर रखिए कल। टाटा इलेक्सी 200 डीएमए का रेजिस्टेंस है, 835 को जब तक ब्रेक ना करे कोई पोजीशन नहीं बनेगा। ऊपर अगर 835 पैंतीस को ही माना जा सकता है, 30 भी चलेगा। अगर वो ब्रेक होता है तो फिर ऊपर की साइड में 860 तक के लेवल आएगा। नीचे अगर कटता है 755 को तो ये नीचे के लेवल आपको 690 भी दिखा सकता है। टेक महिंद्रा दोस्तों, इसमें मैंने पोजिशनल कॉल दिए हुए हैं, तो उम्मीद करता हूँ पोजिशनल कॉल जब ये ऊपर की साइड में ब्रेक करेगा तो एक अच्छा मूवमेंट आपको देगा। 555 से 560 ब्रेक करेगा तो ऊपर 580 और 610 तक के टारगेट दिखा सकता है। विप्रो अभी तक हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, 180 का स्टॉप लॉस था वो बचा हुआ है और ट्रेड हमारा वैलिड है। अगर ये एक बार 184 ऊपर की साइड में 185, 186 ये सब अगर ब्रेक करता है तो एक बार टारगेट ऊपर की साइड में देने की कोशिश करेगा 194 तक का। तो दोस्तों ये है हमारा विप्रो का स्टॉक्स का। आपको बता दूं कि 184 और 5 नहीं बल्कि 188, 188 को अगर ये ब्रेक करेगा तभी एक पोजीशन स्टार्ट करेगा जो कि ऊपर की साइड में 200 तक के टारगेट देने की क्षमता रखता है। तो ये था निफ्टी के IT stocks पे मेरा अपना व्यू। दोस्तों अगर वीडियो और एनालिसिस पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।